जय माता दी दोस्तों। दोस्तों, नवरात्रों के दिनों में माता रानी के नौ रूपों को पूजा जाता है। माना जाता है माता रानी के नौ स्वरूपों को पूजा करने करने से व्यक्ति को हर प्रकार के भय, शत्रुओं और दुश्मनों से मुक्ति मिलती है। साथ ही अक्षय पुण्य की प्राप्ति भी होती है। माता रानी के हर स्वरूप की पूजा करने से व्यक्ति को अर्थ, काम, क्रोध, लोभ, मोह आदि सभी धनों की प्राप्ति हो जाती है। आपकी जैसी भी मनोकामना हो, नवरात्रि के पूजन करने मात्र से ही संपूर्ण हो जाती है। आप जो भी मनोकामना चाहते हैं, माता रानी से जो भी कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, उसी अनुसार यदि आप कुछ कार्य करते हैं, पूजा करते हैं, तो आपको अवश्य प्राप्त होता है। लेकिन दोस्तों, कभी-कभी हमारी मनोकामनाएं साधारण नहीं बल्कि विशेष होती हैं और ऐसी भी होती हैं जो कि काफी समय से पूर्ण नहीं हो पाती हैं। कुछ ऐसे कार्य हैं जो बनते बनते बिगड़ जाते हैं। धन कमाने की अथाह इच्छा हो या फिर पुत्र या पुत्री विवाह हो, शीघ्र विवाह हो या फिर विवाहित जीवन में आ रही समस्याएं हो, धन कमाने की राह में अड़चन आ रही हो, नौकरी व प्रमोशन में योग ना बन रहे हो या फिर व्यापार मंदा हो, किसी भी प्रकार की मनोकामनाओं को आप इन नवरात्रों में माता रानी के लिए कुछ छोटे मोटे उपाय करके ही पूर्ण कर सकते हैं। एक ऐसा ही उपाय हम आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं, जिसे अगर आप कर लेते हैं तो आपके जीवन की तमाम मुश्किलें शांत हो जाएंगी और हर प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें ताकि आपको जानकारी हो कि आपको ये उपाय किस प्रकार से करना है। साथ ही माता रानी में अटूट श्रद्धा विश्वास रखने वाले व्यक्ति एक बार सच्चे हृदय से कमेंट बॉक्स में लिख दे जय माता दी, जय माता रानी, जय मां लक्ष्मी, और इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो आइए जानते हैं कि क्या है वह उपाय और वह कौन सी विधि है जिससे आपको ये उपाय करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है आप ही के अपने YouTube channel में। दोस्तों, अगर आप अपने किसी पुराने दुश्मन से बदला लेना चाहते हैं, उसे बिल्कुल बर्बाद देखना चाहते हैं, ऐसा कोई भी इंसान जिसने आपके जीवन में बहुत बुरा कुछ किया हो, आपका जीवन ही नरक बना दिया हो, बहुत बुरा यानी कि इतना बुरा कि आपकी जान पर ही बनाई हो, या फिर किसी ने आपको ऐसा धोखा दिया हो कि उस धोखे के गम में आपका जीना ही दुर्भर हो गया हो, या फिर ऐसा कोई इंसान या फिर आपका कोई दुश्मन कहे जो कि आपके कार्यों को खराब करता है, बनते बनते कार्यों में रुकावट पैदा करता है, आपके खिलाफ जलन रखता है और बेवजह आपको परेशान करता है, ऐसा इंसान ही कहलाता है आपका सबसे बड़ा दुश्मन। ऐसे व्यक्ति न सिर्फ आपके लिए बल्कि आपके परिवार के लिए भी खतरा होते हैं। ऐसे ही किसी व्यक्ति को तबाह या पूरी तरह से बर्बाद करने के लिए आज का ये टोटका, यह उपाय हम आपको बता रहे हैं। आज का जो उपाय हम आपको माचिस के द्वारा करने वाला बताएंगे, ये बहुत ही शक्तिशाली है। इस उपाय को पूरी तरह से देखें, वे पूरी तरह से जानकारी प्राप्त करें। वे अंत में हम आपको एक मंत्र भी बताएंगे, उसे भी कृपया करके पूरी तरह से सुन लें, क्योंकि बिना उस मंत्र के यह उपाय कार्य नहीं करता है। यह उपाय बहुत ही प्रचंड है, आपको कहीं भी यह उपाय सुनने को या देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि जल्दी से कोई भी व्यक्ति अपने किसी भी भक्त को या फिर अपने जातक को यह उपाय जल्दी से नहीं बताता है, क्योंकि यह उपाय बहुत ही सरल विधि से हो जाता है, लेकिन वहीं तो ये बहुत ज़्यादा खतरनाक व शक्तिशाली भी है। खतरनाक आपके दुश्मन के लिए और शक्तिशाली आपके लिए होता है। जब दुश्मन से बदला लेने के सभी मार्ग बंद हो जाते हैं, तब इस उपाय का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, माचिस की डिब्बी मात्र से ये उपाय हो जाता है और जो चीज़ इसमें रखनी है और जो मंत्र आपको बोलना है वह हम आपको बताने वाले हैं। कृपया करके आप इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट में जय बजरंगबली एक बार अवश्य लिख दें, क्योंकि कोई भी शुभ कार्य करने से पहले एक बार भगवान का नाम लेना अति आवश्यक होता है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसे शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए लाते रहते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियो जिनसे आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और जी सकते हैं एक सुखमय जीवन। सप्ताह में किसी भी दिन, जिस दिन आपके पास समय हो या फिर आप इस क्रिया को करना चाहते हैं, उस दिन आप इस उपाय को कर सकते हैं। इस क्रिया को करने के लिए कोई अवस्था नहीं है। आप चाहें तो इसे बैठकर, लेटकर, खड़े होकर, जैसे भी चाहें उस अवस्था में इस क्रिया को कर सकते हैं। अब आपको अपने घर से एक ऐसी माचिस की डब्बी लेनी है जो कि पहले से ही इस्तेमाल की जा रही हो, लेकिन पूरी तरह से खाली ना हो, बस इस्तेमाल की जा रही हो, उसकी कुछ तीलियाँ पहले से ही उपयोग में लाई जा चुकी हो। अगर आपकी पुरानी माचिस में तीलियों की संख्या ज़्यादा है तो आप उसमें से कुछ तीलियाँ निकालकर दूसरी किसी डब्बी में डाल दें, क्योंकि आपको हम कुछ सामग्रियों के बारे में बताएँगे जो कि आपको इस माचिस की डब्बी में रखनी है। उसकी जगह बना लें और कुछ माचिस की तीलियाँ निकाल कर कहीं और इसको रख दें। अब आपको 11 दाने राई के लेने हैं और इसे अपने मस्तक के ऊपर लगाकर तीन बार ओम ओम और ओम का जाप करना है। उसके बाद इन 11 दानों को आप इस माचिस की डब्बी में डाल दें और ऊपर से एक चुटकी सिंदूर छिड़क दें। अब दोस्तों, इसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक कागज़ लेना है और कागज़ पर काले रंग के पेन से या फिर काले रंग के स्केच पेन मार्कर या फिर काले रंग की स्याही से आपको अपने दुश्मन का नाम लिखना है। चाहे आपको उसका पूरा नाम ना भी पता हो, जितना भी नाम पता है, बस उस व्यक्ति को याद करते हुए उस दुश्मन का नाम लिख देना है और इस कागज़ को मोड़ करके इस माचिस की डब्बी में ही डाल दे। इसके बाद आप इस माचिस को चाहे जिस भी समय, चाहे इसी समय, अगले दिन, एक घंटे बाद या जब भी आपको समय लगे, तब आपको इस माचिस की डब्बी को लेकर जाना है अपने घर से बाहर, किसी भी दीवार की आड़ में या फिर किसी भी खुले स्थान पर, जहाँ भी आपको सुनसान जगह दिखे, वहाँ पर जहाँ आपको कोई टोके नहीं, वहाँ पर आपको छोटा सा खड्डा करके आपको उसमें इस माचिस की डब्बी को दबा देना है। दबा देने के बाद इसके ऊपर से थोड़ी मिट्टी डालकर तीन बार इस माचिस की डब्बी के ऊपर से लात मारनी है और बिना पीछे मुड़े अपने घर वापस आ जाना है। बस इतना सा उपाय आपको करना है। अब घर वापस आ जाने के बाद आपको अपने घर के बिस्तर पर, खाट पर या बेड पर, जहाँ भी आप बिस्तर है, वहाँ लेट करके आँखें बंद करके आपको यह मंत्र का उच्चारण करना है। मंत्र ध्यान पूर्वक सुने और वीडियो को कहीं भी रोक करके इस मंत्र को कहीं लिख ले, ताकि आपको ये मंत्र बोलते वक्त कोई भी गलती ना हो। आप पहले मंत्र को याद कर ले और उसके बाद आप आँखें बंद करके आप इस मंत्र को तीन बार या सात बार बोले। मंत्र इस प्रकार है, ओम ह्रीं और अपने शत्रु का नाम लेते हुए बोले, विनाशे फट स्वाहा। मंत्र एक बार फिर से सुन लें दोस्तों, ओम ह्रीं इसके बाद आपको अपने दुश्मन का नाम लेना है और फिर मंत्र का उच्चारण आगे फिर शुरू करना है। विनाश है फट स्वाहा। जिस प्रकार से आपके दो दुश्मन का नाम है रावण, तो आप बोलेंगे ओम र्योम रावण विनाश फट स्वाहा। बस इतना मात्र उपाय करते ही आपके दुश्मन की चारों ओर से बर्बादी शुरू हो जाती है। अगर आपके दुश्मन घुटने टेक देंगे तो आपको ज़िंदगी में कामयाब होने से कोई भी नहीं रोक पाएगा। दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाज़त, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जय बजरंगबली।